Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे शेयर करेंगे कि आप एक प्लांट से फ्लावर्स पाने के बाद दोबारा जल्दी से उस प्लांट पे फ्लावर्स कैसे पाएं, लेकिन ये उन प्लांट्स के लिए नहीं होगा जो साल में केवल एक बार फ्लावरिंग करते हैं। यानी कि साल में एक बार फ्लावर्स देने वाला प्लांट तो साल में एक ही बार फ्लावर्स देगा, लेकिन कुछ ऐसे प्लांट हैं जैसे कि जो पूरे गर्मियों रेनी सीजन तक फ्लावर्स देते रहते हैं, जैसे कि ये xanthostemonchrysanthus जिसका कॉमन नेम है गोल्डन पेंडा या ब्लैक पेंडा भी इसको कहते हैं। बहुत सुंदर इसमें फ्लावर्स आते हैं और इसमें डिफरेंट कलर्स होते हैं और इसके बारे में ऑलरेडी हमने एक वीडियो शेयर की है, आप चेक कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। या फिर जो एक्जोरा प्लांट है या बेला या मोगरा प्लांट है तो इसमें आप ये ट्राई कर सकते हैं। अब ये जो प्लांट है ये हमने टेन इंचेस के पॉट में शिफ्ट किया था, तब भी इस पर फ्लावर्स आ रहे थे। जब ये हमने शिफ्ट किया था नर्सरी से इसको लेकर आए थे, कुछ दिन रखा और फिर इसको फ्लावर्स के साथ ही हमने ट्रांसप्लांट कर दिया। कोई इफेक्ट नहीं पड़ा प्लांट पे, बिल्कुल बेकार नहीं हुआ, फ्लावरिंग पे इफेक्ट नहीं पड़ा, एज इट इज़ प्लांट रहा और ग्रोथ करता रहा। अब ये इसकी सेकेंड फ्लावरिंग है जो कि आप देखिए न्यू शूट्स आने लगी हैं। हमने इसमें एक गलती कर दी, हमें जब एक बार इसमें फ्लावरिंग हुई थी उसके बाद ऊपर से इनकी जो टिप थी उनको हमें पिंच कर देना था, कट कर देना था। और ये काम आप हर उस प्लांट में कीजिए जो आपको पूरा रेनी सीज़न या पूरा समर सीज़न में फ्लावर्स देता है, या, या जो विंटर के फ्लावरिंग प्लांट्स हैं जो आपको लगातार फूल देते रहते हैं, तो ये काम आप हर उस प्लांट में कर सकते हैं। जैसे एक्जोरा, बेला, मोगरा, ये पेंडा, जिस तरह के भी प्लांट हैं जो आपको पूरे सीज़न में फ्लावर्स देते रहते हैं, उसमें आप पुराने फूलों को पिंच करते रहें। अगर आप फ्लावर्स आने के बाद टिप्स को कट नहीं करेंगे तो ये दो ब्रांचेज हैं जिन पे पहले फ्लावर्स आए थे और अब आप देख सकते हैं कि यहीं पे प्लांट की ग्रोथ रुक गई और जो इनकी लीव्स हैं वो भी छोटी हैं। तो आप कोशिश कीजिए कि यहाँ से इसको कट कर दें फ्लावर्स के बाद, जो कि हम आगे जब ये फूल मुरझा जाएंगे, टाइम पूरा हो जाएगा इनका, तो इनकी ब्रांच पर भी जो आगे वाली टिप है उसको हम हल्का सा कट कर देंगे। तो इससे क्या होगा, न्यू शूट साइड से निकलेंगी, जैसे कि लीफ नोड जो होता है जहाँ से पत्तियाँ निकल रही होती हैं पौधे में, वहीं से ही इसमें न्यू शूट्स निकलती हैं और जितनी न्यू शूट्स निकलेंगी उतने ही ज़्यादा फ्लावरिंग प्लांट पे होगी और उतना ही ज़्यादा प्लांट बुशी होगा। ये हर प्लांट में होता है, जैसे कि हमने आपको बताया एक्जोरा है, बेला है, मोगरा है, इसी तरह से होता है मोस्टली, या जो भी फ्लावरिंग प्लांट है जो ज़्यादा फ्लावर्स देते हैं। तो देखिए इस तरह से हमने इनकी अपर टिप कट कर दी, जो कि थोड़े टाइम पहले करना था, लेकिन आज करेंगे कल करेंगे इसमें ही हम रह गए, क्योंकि हमें वीडियो भी शूट करना रहता है। बिना वीडियो के तो कभी भी गार्डन में काम कर दो, बहुत सा काम इसलिए रह जाता है क्योंकि उसकी वीडियो शूट करनी रहती है और आपसे शेयर करना रहता है, सिर्फ इसी वजह से। तो अब इसके नीचे की आप शूट्स देखिए, इसमें न्यू शूट्स आ रही हैं, यही आगे जाकर ब्रांच बनेंगी और इन्हीं में ही फ्लावर्स आएंगे। जो न्यू शूट्स रहती हैं जब वो ब्रांच बनती हैं तो आगे जाकर उसी में ही फ्लावर्स आते हैं। जैसे कि ये साइड वाली ब्रांच आप देख रहे हैं, ये न्यू थी तो इसी में यहाँ पे न्यू फ्लावर बड्स आई और अब फूल खिल रहे हैं।
बाकी जो plant सीज़न में बहुत बार फ्लावर्स देते हैं, जैसे कि नाम हम बता ही चुके हैं, इसमें अगर आपके plant पे फ्लावर्स नहीं आ रहे हैं तो कोशिश कीजिए, जैसे plant एक बार फ्लावर्स देकर रेस्ट करता है तो उसके बाद कोशिश कीजिए मिट्टी की गुड़ाई करके एक दो मुट्ठी गोबर की खाद या वर्मी कंपोस्ट आप डाल दीजिए। ये plant कटिंग से भी ग्रो हो जाता है, तो जो इसमें ये हमें कटिंग मिली है, जो हमने अपर टिप कट की है, उसी को ही हम पत्तियां हटा करके दोबारा से मिट्टी में लगा देते हैं। अगर ग्रो हो गई तो ठीक है और नहीं हुई तो कोई बात नहीं, क्योंकि अभी ये नई शूट है, एक तरह से कच्ची ब्रांच है, तो ये ग्रो होने के चांसेस कम है, लेकिन फिर भी ट्राई करने में क्या जाता है। तो इसको ऐसे ही सॉइल से कवर कर दिया, क्योंकि कभी-कभी ये वर्क कर जाता है और नहीं भी किया तो कोई परेशानी की बात नहीं है। तो अभी हमारा plant फिर से तैयार है, इसमें न्यू शूट्स आएंगी और उन सभी में फ्लावरिंग होगी। तो अगर आपने नहीं किया है अपने plant में तो ज़रूर कीजिएगा। Thank you.